दोस्तो ओम नमश शिवाय दोस्तो रोजाना अपना राशी फल देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बैल को दबा करके सलेक्ट आल कर लें धनू राशी वालो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 जनवरी 2024 दिन सौंबार के आपकी राशी के दैनिक राशी फल के बारे में की आपकी राशी वालो के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से आज आज आपको साफधान रहना होगा आज लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वैपार कैसा रहेगा और साथिसाथ आज आपका भग्यासाली अंक क्या रहेगा भग्यासाली रंग क्या रहेगा आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाबकारी शाबित होंगे और साथ साथ आज आपके भाग्या का आपको कितना परतीसत साथ मिलेगा और साथ साथ आज आपका स्वास्त कैसा रहेगा इन सभी की महत्पपून और सटीक जानकरी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए आज का दिन दोस्तों आज का ग्रह गोचर आपके लिए ऐ प्रतियासित लाब की इस्तिती बना रहा है इसलिए आज के समय का आप भरपूर सदियो प्योग करें लंबे समय से चले आ रहें किसी तनाव और चिंता से आज आज आपको राहत मिलेगी धार्मिक इस्थान में जाने का भी प्रोग्राम बनेगा साथ साथ आपको बता दें आज दोफेर बाद कोई आप रिये समाचार मिलने से मन थोड़ा व्यतित रहेगा किसी भी महत पपूर्ण वस्तू के चोरी होने का या फिर गुम होने का भी बहर रहेगा कई बार किसी मुद्दे पर ज़्यादा सोच विचार करने की वज़े से कोई महत पपूर्ण उपलब देवी हाथ से निकल सकती है थोड़ा सचेत रहें साथ यसाथ आपको बता दें अगर कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो आज उसे पूरा करने के लिए उचित समय है शबी प्रकार के रिस्तों में सुधार आएगा और चारों तरफ से आपको खुसियां आज महसूस होंगी घर के रकरकाव तथा साज सज्जा संबंदित कारणों में भी समय व्यतीत होगा साथ यसाथ आपको बता दें कभी कभी आत्म विश्वास में कमी तथा आलस की वज़े से बंते-बंते कामों में रुकावटें आ सकती हैं अपनी नकारत्मक कमीयों को दूर करके आप बहतरीन रिजल्ट प्राप्ट कर सकते हैं दोस्तों के साथ जादा गूमने फिरने में भी समय व्यर्थ आप ना करें साथ साथ आपको बता दें, आज आप बहतरीन तरीके से अपने कामों को अंजाम देने में भी सफल रहेंगे, अपनी छुपी हुई प्रितिवाओं को समझें और उनको सही दिसा में लगाएं, भाहियों के साथ किसी महत्मकुन मुद्दे पर शकरत्मक विचार विमर्स हो सकत है, साथ साथ बता दें, शेयर शट्टा आदी में किसी भी प्रकार का आप निवेस आज ना करें, तथा किसी अंजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी ना पड़ें, घर में महमानों के आगमन से कुछ महत्पुन काम भी रुख सकते हैं, इसलिए अपने काम के परती पूरा फल अब आपको मिलेगा, साथ साथ आपको अपने अंदर अदबुद आत्म विश्वास और आत्म अबल भी महसूस होगा, शानती की चाह में किसी धर्मिक इस्तल पे भी समय वेतित होगा, परंतु किसी भी व्यक्ति के साथ बात चीत करते समय आपको साबधानी भी कोई नकारात्मक बात आपसे संबंदों को खराब भी कर सकती हैं, आलस की वज़े से काम को कुछ टानने की प्रवत्ती भी रहेगी, विध्यारती वर्ग अपने पढ़ाय के पढ़ती जाता एका गर्चित रहें, परंतु दोस्तों आपको बता दें, आपको यह ध्यान रख आपकी ठकान को दूर कर देगी, अनुबवी लोगों के साथ शमय वैतित करने से कुछ बहतरीन आपको शीकने को मिलेगा, जैंदोस्तों मन में यदि किसी भी प्रकार के कोई दुविदा चल रही हैं, तो उसका आज समाधान भी निकलेगा, शंतान दुआरा को सुब समाच प्रबल योग हैं, किसी ना किसी माध्यम से आज आपको धन की प्राप्ती होनी ही हैं, क्योंकि धन लाव के आज योग हैं आपके लिए, शमय का भर्पु लाव उठाएं, शमय को हसे ना जाने दें, दोस्तों साथे साथ बात करें, आज आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, तो दोस्तों आपको बता दें, परिवारिक सदसों के साथ मनोरंजन तथा सौपिंग में आज समय व्यतीत करने से आपसी संबंदों में और अधिक मधूरता आएगी, साथि साथ पती पतनी में आपसी समंझस का भाव विद्धमान रहेगा, परिवारिक व्यवस्ता को बना रखने के लिए अपने क्रोध पर नियंतन रखना आपके लिए अवशक है, साथि साथ रिष्टेदारों से संबंदित कोई सुब सूचना मिलने से घर में उत्सव भरा माहूल रहेगा, प्रेम संबंदों में भी और अधिक नजीदी कियां आएगी, साथि साथ आपको बता प्रेम संबंदों के लिए आज गर दिन आपके लिए अतियंत लाव प्रद समय रहेगा, बहुती अच्छा समय है आज का प्रेम जीवन के लिए, बर पूल लाव उठाएं, और दोस्तों साथि साथ आप बात करें, आज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहेगा, तो दोस्तो आपको बता दें, आप अपने कारेच्छेतर में आज धन लाव प्राप्ती होते हुए देखेंगे, जा दोस्तों कारेच्छेतर में धन लाव प्राप्ती के लिए किये गए, नए अनुबंद, आज विक्सित होंगे, तथा नई योजनाएं बनेंगी, रुक्वेवे काम भ शुरू करने से पहले, घर के अनुबंवी विक्तियों की सला आप अवशने, आपके लिए हित कारी रहेगा, लाब कारी रहेगा, और साथ शाथ आपको बता दें, प्रौपर्टी संबंदित कारों में आज आज आपको सफलता मिलेगी, तथा वेपार को आगे बढ़ाने के नौकरी की द्रश्टी से आज का समय आपके लिए अत्यन्त महत्पपूर्ण रहेगा, नौकरी से संबंदित कोई भग बड़ी खुसकवरी आज आपको मिलकर ही रहेगी, जिससे आपको खुसी का अनुबंव होगा, साथ शाथ बता दें, कुछ नए वेवसाइक्स अनुब बता को और अधिक भेतर करना आपके लिए अत्यावशक है, साथ शाथ वेवसाइक्स अनुबंदित कोण से शमय आज का पूर्टे आपके पक्ष में है, आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में आज शक्षम रहेंगे, नौकरी पेसा लोगों को भी अपना काम कुछ सल्टा से पूरा करने पर सीनियर्स ओफिसर से शकारत्मक परणाम हासिल होंगे, साथ शाथ अपनी जिम्मेदारियों का भी निर्वहन आप बखो भी करेंगे, साथ शाथ एक बात का ध्यान रखें, नौकरी पेसा व्यक्ति, अतिरिक्त आय प्राप्ति के लिए किसी किसी प्रकार का कोई अन्य प्रियास ना करें, क्योंकि किसी भी प्रकार की मान हानी के भी आज योग बन रहे हैं, जैसी आपकी नोकरी चल रही हैं, इमानदारी से बस नोकरी में लगे रहे हैं, अतिरिक्त आय प्राप्ति का मन में कोई भी लालच ना लाएं, आपको लेने के देने पड़ सकते हैं मान हानी के भी योग बन सकते हैं तो इसलिए जितना मिल रहा है उसमें संतुष रहें और अपने जीवन में आगे बढ़ें दोस्तों साथी साथ बात करें आज आपका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तों आपको बता दें अत्यादिक काम की वज़े स आज आपको ठकान वे कमजोरी महसूस होगी समय समय पर आरामभी लेना आवश्क हैं साथी साथ ध्यान रखें कि गिरने या फिर चोट लगने की भी आज आशंका लग रही हैं आज आप वहन बहुती ध्यान पूर्वक चलाएं ध्यान से चलाएं दुरगटना के भी आज ही लिए भाग्यसाली अंक रहने वाला हैं पांच और भाग्यसाली रंग रहने वाला हैं नारंगी और सुनहरा और दोस्तों साथी साथ बात करें आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाबकारी शाबित होंगे किन उपायों को करने से आपको लाब मिलेगा तो दोस्तों आज आप छोटी कन्याओं में खीर बाटें ऐसा कन्ने से आर्थिक उननती होती है आर्थिक लाब के योग बनते हैं दोस्तों साथ चाथ आज आप नारंगी या फिर सुनहेरे रंग का रुमाल जेब में रखें या दोस्तो जेब में रुमाल रखना आर्थिक इस्तिती के लिए शुब होता है सुनेरे रंग का हो या फिर नारंगी रंग का हो रुमाल जरूर रखे आज आप अपनी जेब में लाव मिलेगा आपको और दोस्तो शाथ शाथ क्या करें आप यदि आप शराव का शेवन करते हैं तो उसे त्याग दे इससे मंगल बिगड़ता है परिवारे के सुक हेतू इसका त्याग करें ऐसा करने से घर परिवार में शुक्षमरदी का वास होता है और आपके जीवन से जो भी दुख दर्द कष्ट हैं उनसे भी आपको धीर धीरे छुटकारा मिल जाता है यदि आप शराव का शेवन करते हैं तो उसे आज ही त्याग दे मंगल बिगड़ता है इससे और दोस्तो अब बात करें आज आपको आपके भग्य का कितना परतीसा साथ मिलेगा तो दोस्तो आपको बता दें आज आपका भग्य मीटर बता रहा है कि आज आपको आपके भग्य क्या पूरे नब्ह परतीसा साथ मिलेगा हरहर महादेव जै बहुलेनाथ